और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत कता हूँ आपके अपने चैनल माई पाट साला में और पाट साला रेलवे इग्जाट में तारीक है 25 जुलाई और आज के इंपोर्टन करेंट अपेस आपके सामने हाजिर है एक कोश्चिन आपके स्क्रीम पर है कि BRICS CCI What is CCI? जरूर बात करेंगे कि CCI क्या है? BRICS तो आपको जरूर पता होगा कि सलाकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है इन सभी बातों के बारे में चर्चा करेंगे लेकिन सबसे पहले आज की important news की तरफ चलते हैं पहली जानगारी मडीपूर से मडीपूर से जानगारी क्या है कि पैधान मंत्री जी ने मडीपूर में एक जल आपूर्ती परियोजना की आधार सिला रखी है अगर आप थोड़ा सा याद हो तो जल जीवन मिशन का नाम आपने सुना होगा जल जीवन मिशन के अंतरगत इस बार बजट में 11,400 करोण रुपे रखे गए थे और इतने रुपे रखने का मकसद ये था कि हर घर जल पहुँचे तो इस जल जीवन मिशन का जो थीम है वो है हर घर जल इसमें इतनी उपलबदता कराई जाएगी कि प्रति दिन 55 लीटर पानी प्रती व्यक्ती को पहुँचाया जाएगा और इसके लिए 2024 तक लक्ष रखा है भारत सरकार ने कि 2024 तक हम हर हाल में हर घर पर जल पहुचाएगे पानी की बात की जाए तो हर घर जल योजना के अंतरगत सबसे बुरी कंडीशन आपकी पुर्वतर राज्यों की है उसी में से एक है मनीपुर तो पैधान मंतरी नरेद मोदी जी ने 13 जुलाई को वीडियो कॉन्फिरेंसिंग के माध्यम से मनीपुर जल आपूर्ती परियोजना की आधार चिला रखी इस परियोजना का मकसद मनीपुर में सबी में जो 1185 बस्तियां है उनमें पीने का पानी उपलब्द कराना है और इसके लिए 3000 करोण का धन उपलब्द भी कराया गया है केन सरकार ने 2024 तक ग्रामीर भारत के हर घर में सुरचित परियाप्त और साप पेजल उप्रब्द कराने के लिए ही जल जीवन मिशन की सुरुवात की है और मिशन का मुख्य गटक सूचना सिच्छा और संचार रहेगा मनिपूर की बात छिड़ी है तो मनिपूर का इंपोर्टेंट करिंट अप्याथ पिछले 6 मेनों के दौरान क्या रहा उनको देखना भी बहुत ज़्यादा अवश्यक है अगर हम बात करें तो अभी हाली में युनाइटेड नेशन ने मनिपूर की एक योजना खुडोल एक अभियान था जिसको टॉप 10 ग्लोबल इनिशियेटिव यानि की वैस्विक रूप से 10 प्रसिद्ध इनिशियेटिव के रूप में नामांकित किया था जो कोविड-19 से लड़ने के लिए कारगर रही खुडोल एक मनोवग्यानिक सलाकार योजना थी इसमें बूडे, बुजर्गों जो भी कोविड-19 से संक्रमित हो सकते थे उन सभी को रात पहुचाने वाली बात की गई थी खौंग्योम डे का संबंध भी आपका मनिपूर से है क्योकि मनिपूर 1891 में एक एंगलो मनिपूर वार हुआ था 23 अप्रेल को हर साल ये खौंग्योम डे उसी विद्ध की याद में मनाया जाता है गोवा पहला स्टेट था जो कोविड-19 से फ्री हुआ जबकि मनिपूर सेकेंड नंबर पर आया था यानि कि मनिपूर देश का दूसरा ऐसा राज्य था जो कोविड-19 से फ्री हुआ था नौर्थ इस फ्रेंटियर रेलवे कंस्ट्रक्शन यानि कि पुर्वत्तर फ्रेंटियर रेलवे ने अभी हाली में भारत का सबसे लंबा पियर ब्रिज बनाया है मनिपूर में जो की मकरू नदी पर बनाया गया है और ये तामिंग लॉंग डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा मनिपूर की आगन फौ हुंबा योजना ये प्रोग्राम है जो अरापती में आई लेकी इन इंफाल इस्ट में आयुजित किया गया सरकार ने अभी हाली में एक परिसीमन आयोग का गठन किया था यानि कि डेलिमिटेशन कमीशन का गठन किया था जिसके जरिये जम्मू कस्मीर, आसम, मनिपूर और अनुनाचल पदेश में चार राजियों में परिसीमन किया जाना था जनसंक्या के आधार पर वापस से लोकसभा और राजसभा में सीटों का गठन किया जाना था और ये फॉर्मर सुप्रीम कोर्ड जज रंजना प्रकास देशाई की अध्यच्छता में किया गया था मणीपुर सरकार ने अभी हाली में फूड बैंक नाम से एक इनिशियेटिव सुरू किया था जिसमें गरीब और जरुरत बंद लोगों को help and hunger today आज की डेट में भूख को खत्म करने के लिए मदद करें इस थीम के साथ इस योजना को सुरू किया गया था इसके अलाबा लिस्प्रियक अंग्यूम का नाम आपने सुना होगा इन्हें भारत की ग्रेटा थनबर कहा जाता है डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम चिल्टरिन एवार्ड इन्हे प्राप्त हुआ है अंतराष्टी बाल सांती पुरुषकार भी इन्हे प्राप्त हुआ है और भारत सांती पुरुषकार भी इन्हे प्राप्त हुआ है इस्प्रिया कंजुम भारत की ग्रेटा थन्बर्ग और अभी कल मैंने आपको बताया था कि ग्रेटा थन्बर्ग जो की स्वीडन की है उनको अभी हाली में गुलोबन की इन एवार्ड दिया गया है। इसे तीतर भी आप कह सकते हैं नोंगेन तीतर कहा जाता है इस्टेट फ्लावर लिली का फूल इस्टेट फ्लावर है जिसे लिलियम मैक लीनिया कहा जाता है इस्टेट ट्री फोईभी हैं या बॉंसम का फूल यहाँ पर मनीपूर का एक ब्रच है उसे मनीपूर में बॉंसम क बहा जाता है मणीपूर की लेंगविज में तो यह आपका मणीपूर का करेंट अपेस रहा पिछले छे महिनों के दौरान यह उसका हिंदी वर्जन है अगली जनकरी है जो तस्वीर आप देख रहे हैं यह करेंट अपेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आपकी नजर में जरूर होना चाहिए क्योंकि आप डेली करेंट अपेस करते हूं और जब कोई भी एक्जाम पास में आता है तो मैं मंतली और फोर मंत मंतली करेंट अपेस भी देता हूं तो वो जरूर आपको मिलेगा फिलाल हम पटक गए अपने विशह से सिंगापूर में अभी हाली में 69 वर्सी है भारती मूलकी नर्स है कला नरायन स्वामी इनको नर्सों के लिए राश्पती पुरुसकार से सम्मानित किया गया है अब क् कि उन्होंने कुछ तो ऐसा किया होगा तो इन्होंने COVID-19 महामारी के दौरन अग्रिम पंक्ती में यानि आगे आकर लोगों की सिवा की और लोगों को COVID-19 महामारी से बचाया और 2003 में सार्स में भी जब सार्स फैला था तब भी उसके दौरान इन्होंने जो सीखा था उसको यहां पर प्रयोग लाए जिसकी विज़े से कई सारी लोगों की जान बजाई जा सकी कला नरायन सामी पुरुषकार पाने वाली पांच नर्सों में से एक है आप तक ये ससतर नर्सों को ये पुरुषकार दिया जा चुका है नरायन सामी का संबंध बुडलैंस हेल्थ पसमें नर्सिंग की योपनी देशक है और सिंगापूर में इनका संबंध है सिंगापूर की बात करें तो सिंगापूर एक छोटा सा देश है सिंगापूर विज़ के प्रमुख बंदर गाहों और व्यापारिक केंद्रों में से एक है मुद्रा चलती है सिंगापूर डॉल पिर से वहाँ पर पदानमंत्री चुने गए हैं। मैप में इसकी स्थिती आप देख सकते हो। अपना इंडिया यहाँ है। लेटर सपोज मैं यहाँ पर हूँ तो यहाँ से चलूँगा। नौर्थी डिरेक्शन में बे और बेंगाल होते हुए। यहाँ से जाँगा। उपर यह ग्रीन कलर का मलेशिया है। नीचे साइड पर इंडोनेशिया है। और मलेशिया और इंडियानेशिया के बीट में यह छोटा सा आप सिंगापूर है। चोटा सा सिंगापूर है। अगली जनकरी के तब चलते हैं। अगली जनगरी है निकारागुवा ये एक मद्य अमेरिकी देश है निकारागुवा ये अभी हाली में अंतरराष्टी सौर गडवंदन में सामिल होने वाला सत्तासिमा देश बन गया है। देशों का समू है जहां पर सूर की किर्णे सीधी पड़ती हैं। हॉलेन ड्वारा, सहीं तरूप से किया गया था उन्होंने कहा था, कि ये जो देश हैं जो भी आपके, यहान पर पड़ते हैं भूमद रेखा पर पड़ते हैं भूमद रेखा पर जो भी देश पड़ते हैं उन स linguistic की करणे सीधी पड़ती है और यहाँ पर हमें एक उर्जा का वैकल्पिक स्त्रोत मिलता है सूर के रूप में क्यों न हम इनका प्रयोप करें और एक एलायंस बनाएं और एक दूसरी को सहायता दें ताकि इस उर्जा का अच्छे से प्रयोप किया जा सके या पेरिज जलवाई समझोते के कार्यानवन के लिए एक प्रमुक वैस्वीक पहल भी रही जिसमें सौर उर्जा इकाईयों को तेजी से इस्थापित करने की कल्पना की गई ताकि हमारा जो निरवर्था है विद्पन विद्धुत जो पानी वाली विद्धुत है जल विद्धुत पर कम हो जाए 6 दिसमबर 2017 को ये गड़बंदन एक संधी आधारित अंतर सरकारी निकाई बन गया है इंटरनेशनल सोलर एलाइंज एक मात्र अंतराष्टी संस्था है या अंतराष्टी निकाई है जिसका की मुख्याले भारत में है I.S.A. का मुख्याले आपका गुरुगाम में है गुरुगाम यानि की गुरुगाओं में इसका मुख्याले आपको देखने को मिलेगा ये है एक्टर सोनुसूद एक्टर सोनुसूद वर्तमान समय में 46 वर्त के हैं पंजाब के लुदियाना के रहने वाले हैं और COVID-19 के दौरन सोनु सूद और उनके एक दोस निती गोयल की हैस्टेग घर भोजो पहल के तहित कई प्रवासी में असदूरों को घर भेजा गया था और ये भगवान की तरह नजर आये थे लोगों को कई सारे राज्यों के राज़पाल ने इनकी तारीफ की थी कई सारे अब इनेताओं ने भी इनकी तारीफ की लोगों ने इने फिल्मों का विलेन माना लेकिन ये वास्तविक जीवन में हीरो के रूप में उबर के सामने आये बॉलीबोड अबनेता एक बार फिर से सामने आये हैं जिनोंने सोनु सुधने अब हो है रोज़गार की बारी जिन प्रवासियों को घर भेजा था उनका डेटा का इस्तमाल करके उन्होंने एक एप डेवलप करवाया है जिसका नाम रखा गया है प्रवासी रोजगार एप इस एप में 500 से अधिक निर्माण, परिदान, स्वास सेवा, इंजिनरिंग, बीपियो, सुरच्छा, आटो मोबाइल, ई-कॉमर्स और लोजिस्टिक सेक्टर की प्रतितित कंपनियों को नौकरी के आउसर उपलब्ध होंगे जहाँ पर प्रवासी मजदूर खोच कर सकेंगे अपना रोजगार इसके लावा प्लेटफर्म रोजगार के लिए विसिट प्रतिच्छन कारिकरम जैसे अंग्रेजी बोलना सीखना भी चलाये जाएगा तो आप देख सकते हैं कि सोनुसूद एक नया एप बना के लिए क्या है उनका नाम है प्रवासी रोजगार एप और इसमें ऐसा नहीं कि उन्होंने ये खुद करा है कई सारी सामाजिक संस्ताइं हैं कई सारे NGO हैं जिन्होंने मिलकर ये किया है कई सारे अधिगारियों ने भी इसमें योगदान दिया है लेकिन इस तरह की पहल में सोनुसूद का सामने आना एक अच्छी बात है तो प्रवासी रोजगार अब किस अभीनेता ने लॉँच करवाया है ये है सोनुसूद अगली जनकरी है च्छतितगर में गोधन न्याय योजना बड़ी विवादस्पत योजना रही जिसको आखिरकार ये लॉँच होई गई है गोधन का मतलब होता है गोबर च्छतितगर के मुख मंतरी भुबेश पगेल ने गोधन न्याय योजना की सुरुआत कर दी है जिसकी गोषना उन्होंने एक महीने पहले कीती गोधन न्याय योजना के अंतर का च्छतितगर सरकार पसुपालकों से दो रुपे पैतीक लोगराम की दर से गाय का गोबर खरीदेगी और उसे 8 रुपए प्रती किलोग्राम की दर्थ कमपोस्ट में बदल कर यानि कि क्रमी खाद में बदल कर वापस किसानों को बेच देगी तो इस तरीके से 2 रुपए की चीज 8 रुपए में बेची जाएगी लेकिन उसमें प्रोसेसिंग होगी इससे क्या होगा कि बीच में महिला स्वायता समू यानि कि SHG Self Help Group सामने आता है Self Help Group क्या करेगा जगे जगे से गोबरी खटा करेगा और इसकी बाद उसको खाद में बदलेगा इस योजना का मेंन मोटिव ये है कि चतितगड में एक प्रथा है चराई की अपने जानवरों को खुला छोड़ दिया जाता है और वो दूसरे के खेतों में जाकर नुकसान करते है जिसके वज़े से हर साल किसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है इससे बचाने के लिए जब उन्हें ये पता चलेगा कि गोबर भी वो बेच सकते हैं उससे भी कुछ पैसे कमा सकते हैं तो ऐसे में वो अपने जानवरों को छोड़ेंगे नहीं और जो गोबर या गंदगी बाहर फइलाते हैं उसको एखटा करेंगे और उसको बाद में कर सकेंगे पैसे में तो गोधन याई योजणा की सुरवात कि सरकार ने की है 36 गड़ सरकार ने की है चतितजगर के बारे में अभी हाली में बात करें तो चतितजगर के CM वुपेज बगेल ने employment यानि कि रोजगार बढ़ाने के लिए एक mobile app लॉंच किया था रोजगार संगी राइपुर चतितजगर की राधदानी में बुपेज बगेल ने अभी हाली में गौरिला पेंडरा मायवे ही चतितजगर का 28 डिस्टिक के रूप में उसे मानता दी चतितजगर सरकार ने अभी हाली में राजीव गांदी किसान नयाई हो जना शुरू की थी फॉर्मस के लिए चतितजगर जो लोग भी मन्रीगा के तहत रोजगार पाने वाले यानि kommt19 के दोरान इस साल सबसे ज्यादा रोजगार मन्रीगा के जरिये जिस ने जिस राजी ने दिया है वो चतितजगर है जबकि अब तक सब रोजगार देने वाला जो राज्य है वो आपका उत्तरपतेश है 36 गड़ के पहले सियम अजीद जोगी अभी हाली में उनका देहाफसान हो गया था 34 वसकी आयू में और 36 गड़ पहला इस टेट है जिसने गोधन न्याय योजना शुरू की है ताकि जो काउ डंग है उसको लिविश्टोक ओनर्स को से एक जरी इखटा करके यानि कि उसको बार में इखटा करके जिसके बारे मैंने अभी आपको बताए कि उसको इखटा करके वापस से कंपोर्ष में बदल कर को दोबारा बेचा जाएगा चीप मिनिस्टर है बुपेज बगेल इंडिया नेशनल कॉंग्रेस से आते हैं यानि कि राज़की पसू है वाइल्ड एशियन बफैलो जंगली भैसा इसमें अभी तक बुज़र्गों, दिव्यां, विंक्तियों और विद्वाओं को सायता दी जाती थी लेकिन अब इसमें एक नया समुदाय एड किया गया है ट्रांसजेंडर समुदाय मदुबाबो पेंसन योजना यानि MBPY राज सरकार दोरा सुरू की गई एक सामाजिक सुरच्छा योजना है उरिषा सरकार की योजना के उद्देश से निरासर बुजर्गों दिव्यां विक्तियों को 500 रुपए, 700 रुपए, 900 रुपए की पेंसन प्रतिमा दी जाती है लेकिन इसके लिए एक सर्थ है कि लाबार्तियों की जो वार्षिक आया है वो 40,000 रुपए से किसी भी तरीके से उपर नहीं होने चाहिए मदुबाबु पेंसन योजना का संबंध किस से है इसका संबंध आपका उरिषा से है उरिषा के मुख मंतरी नवीन पटनाया अगली जानगारी है यूनियन मिनिस्ट्री अभियान के तहट कालोनियों, खानों और कारियालों में पेड़ लगाये जाएंगे यह आभासी कारिकरम 130 से अधिक इस्थानों पर एकसाद शुरू हुआ दस कोईला और लिगनाइट प्रभावित राज्यों 38 इस्थानों पर पहले हुए है इनको इको जोन में बदलने के लिए यहाँ पर हरियाली लाने के लिए इस प्रोग्राम के शुरूआत की गई है इस अभियान के तहट हमिस्थान ने छे इको पार्क और परियाटन इस्थानों का उधगाटन और सिलान नयाद भी किया इस अभियान का आयोजन कोईला मंत्राले दोरा किया जा रहा है सभी कोईला और लिगनाइट पियस्थानों इसमें सामिल होंगे इन्हें BRICS Chamber of Commerce के युवा नेताओं के लिए BRICS Chamber of Commerce के युवा नेताओं के लिए संचालन समीती का मानस सलाकार निर्थ किया गया वैसे वो मुंबई के Customs के Deputy Commissioner है BRICS ECI का लच्छ दुनिया भरके युवा उद्ध्यमियों खासकर MSME सेगमेंट के लिए एक सच्छम समर्थन प्रणाली त्यार करना है किसी तरीके से इनको सपोर्ट करना है तो Chambers of Commerce Industry के मानस सलाकार निर्थ वे साहिद से मानस सलाकार समीती का जो काम होता है वो ये होता है कि ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दच्छिड अप्रिका जिसे ब्रिक्स कहा जाता है देशों में खुद को व्यवस्थित करना और ये देश तीन साल की समयावधी के लिए इस समिती की अध्यश्चिता करते हैं ब्रिक्स CCI एक ऐसा मूल संक्टन है जिसका उदेश ब्रिक्स राष्ट्रों में वाणिज और उद्योगों को बढ़ावा देना है और इनके बीच में आपस में जो भी ब्यापार के लिए आपशिक्ता हो उसे किया जा सके ब्रिक्स की बात करें तो एक नई न्यूज अभी आपको जरूर याद रखनी चाहिए कि ब्रिक्स के एक ब्रिक्स का जो बैंक है जिसे New Development Bank कहा जाता है अभी तक इसके महासचिव के भी कामत थी लेकिन अब इसके महासचिव होंगे जो कि ब्राजील से बिलॉंग करते है ब्रिक्स उभरती हुई राष्टी अर्थव्यस्ताओं का एक समू है इसमें अभी पांच देश सामिल है इन देशों के नाम से ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और स्री लंका सौरी, साउथ अपरिका सापक देशों में चीन, भारत, ब्राजील और रूस थे फिर बाद में इसमें साउथ अपरिका भी सामिल हो गया था लेकिन इंपोर्टन बात यह है कि ब्रिक्स देशों की जो बैठक होती है जो सजश्चिता होती है जो अध्यचिता होती है वो क्रमा नुसार इसी से होती है बी, आर, आई, सी, एस से जैसे 2019 में जो बैठक होई थी वो ब्राजील में होई थी 2020 की जुलाई में होनी थी रसिया में थोड़ा सा टाल दी गई आई की फिर मरलब इंडिया का नंबर आएगा फिर चाइना का नंबर आएगा और फिर साउथ अपरिका का नंबर आएगा ब्रिक्स की इस्थापना जून 2006 में की गई थी जबकि न्यू डेवलेमेंट बैंक की इस्थापना 15 जुलाई 2014 को की गई थी और इसका मुख्याल है संगाई चीन में है न्यू डेवलेमेंट बैंक का आगली जनकरी न्यूस फटाफट के फ़र्म में 23 जुलाई इंपोर्टेंट ये बाल गंगा दर तिलक और चंसीखर राजा दोनों की जेहनती है दोनों ही अपने इस्थान पर महान लोकमाने तिलक भारती 173 संग्राम के पहले लोग प्रिये नेता थे बाल गंगा दर तिलक ने ही सबसे पहले ब्रिटिस राज के दौरान पूर्ण सुराज की मांग उठाई थी उन्होंने वर्मा में जेल में रहते हुए महान किताब गीता रह्ष लिखी थी जबकि महान करांदिकारी चंसिका राजात का जन्म 13 जुलाई 1906 के दिन अली राजपुर जिला भावरा गाउं में पिता पंडित सीता रामतिवारी और माता जगरानी देवी के यहां हुआ था नेशनल ब्रोड कॉस्टिंग डे इस ऑब्जर्ड एड 23 जुलाई प्रतिक बर्थ 23 जुलाई को राश्टिय प्रसारण दिवस मनाये जाता है 1927 में आज की ही दिन देश का पहला रेडियो प्रसारण हुआ था एक नीजी कंपनी इंडियन ब्रोड कॉस्टिंग कंपनी के तहत बॉम्बे से हुआ था पिर 1927 में सरकार ने इस कंपनी को अपने नियंतरण में ने लिया और इसका नाम रख दिया भारतिय प्रसारण सेवा 8 जुन 1936 को भारति प्रसारण सेवा को All India Radio नाम दिया गया और 1956 में इसे आकासवाणी का नाम भी दिया गया वर्तान में आकासवाणी के 414 केंदर हैं जो 23 भासाओं और 189 बोलियों में प्रसारण उपलब्द कराते हैं तो National Broadcasting Day 23 जुलाई चंसेका राजाजी की जैनती 23 जुलाई और लोकमान बाल गंगदर तिलक की जैनती 23 जुलाई अब बारी है आज के हमारे वन लाइनर के किस भारती मूलकी नर्स को COVID-19 सेवाओं के लिए सिंगापूर के राष्टी पुरुसका से सम्मानित किया गया है तो उनका नाम है कला नरायन स्वामी राष्टी प्रसाणर दिवस निम्निमे से किस दिन मनाय जाता है 23 जुलाई को और मिनिस्ट्री ओफ कोल ने अभी हाली में यानि कि कोईला मंत्राले ने अभी हाली में व्रच्छर उपड अभियान का आयोजन किया साहिल सेट को चुना गया है ब्रिक्स CCI के लिए सलाकार के रूप में और 2024 तक के नजरकार ने टारगेट रखा है कि प्रतिक ग्रामीर भारत के हर घर में सुरच्छित पर्याप्त और साथ पेजल उपलब्द कराया जाएगा और इसके लिए जल जीवन मिशन की सुरुआत क की गई है 11,400 करोन रुपए इस साल बजट में आवांटित किये गए है 55 लीटर प्रतीविक्ति का मानक तैग किया गया है ये कुछ ऐसे पॉइंट है जो डेटा है जो आपको जरूर पता होने चाहिए किस बॉलीवोड अबनेता ने प्रवासियों को पूरे देश में नोखरी के अवसर तलासने में साहिता करने के लिए प्रवासी रोजगार एप लाँच किया है तो वह है सोनुसूद हाली में किस राज ने? गोधन न्या योजणासुरू की चत्विदगर के मुख्ध मंत्री ऑपेत्प बगेल द्वारा कुईज की बात करते हैं तो व्रच्छार ओपर अभियान का आयोजन किस ने किया है तो अभी हाली में मिनिस्ट्री आफ कोल ने इसे आयोजित किया है राश्टी प्रसाण दिवस निम्निम्नि से किस दिन मनाया जाता है हर साल 23 जुलाई को आजी के दिन पहला ब्राटकॉष्ट हुआ था ब्रिक्स CCI के सलाकार के रूप में हाली में किसे निव्ट किया गया है साहिल सेट को किस भारती मूलकी नर्स को कोविड-19 की सेवाओं के लिए सिंगापुर के राश्टपती पुरुसका से सम्मानित किया गया का नाम है कला नरायन स्वामी के इन सरकार ने कब तक 2024 तक ग्रामीर भारत के लिए हर गर में सुरच्छित परियाप्त वस्पाप पेजल उपलब्द कराने के जल जीवन मिशन के शुरुआत की है किस बॉलिवुड अबनेता ने प्रवासियों को पूरे देश में नौकरी के अफसर तलासने के लिए प्रवासी रोजगार एप लॉंच किया है तो वो है सोनु सूद हाली में किस राज सरकार ने गोधन नया योजना की शुरुआत की तो ये है 36 गर्द हाली में किस राज में मदू बाबू पेंसन योजना को सामिल किया गया है ट्रांजेंडर समुदायों को तो ये एक पेंसन योजना है जिसमें 500-700-900 रुपए की प्रतिमा प्रदान की जाती है तो हाल विलाल मदू बाबू पेंसन योजना उडिशा से संबन दित है बाल गंगादर तिलक और चंसे कर राजाजी की जैनती कब मनाई जाती है हर साल 23 जुलाई को अंतराश्टी सौर गड़ बंदन फ्रेमवर्ट समझोते प्रहत्ताचर करने वाला सत्तासिमा देश कौन सा है तो वो है रिपब्लिक आप निकारागुगा तो दोस्तों ये थे आची हमारे important current affair और कल मैंने पूरा दिन इंतजार किया आपके 2000 लाइक का बट वो नहीं हुए कोई बात नहीं आज फिर करने की कोशिस करिएगा होंगे तो फिलाल आज के लिए इतना ही thank you so much बापाए